हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं hanumansevliya एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel H S technical support पे स्वागत करते हैं। और यहाँ पर इस वीडियो में बात करेंगे first time U C L I D को लॉगिन कैसे करें। यहाँ पर मेरे पास बहुत सारे ऐसे कमेंट आ रहे थे कि फर्स्ट टाइम हम U C L I D को लॉगिन कैसे करें। इसको लेकर जो आपके सारे डाउट है वो हम इस वीडियो में क्लियर करने वाले हैं। आपको लाइव आईडी को लॉगिन करके दिखाने वाले हैं कौन सी ऐसी गलतियां हैं जो आपको नहीं करना है ताकि आपको आगे जाके प्रॉब्लम नहीं हो। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक स्टेप बाय स्टेप देखिए ताकि आप आईडी को सही लॉगिन कर पाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप भी इससे संबंधित वीडियो देखना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है लाल वाला बटन दबा के, और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लेना है ताकि वीडियो आप मिस नहीं कर पाए। और वीडियो को लाइक कर देना है और वीडियो को अपने फेसबुक, व्हाट्सअप सभी ग्रुपों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि सभी लोगों तक ये जानकारी पहुंचे। तो चलिए हम यहाँ पर शुरू करते हैं। First time U C L I D को ऑपरेटर डिटेल्स कैसे आप फिल करें और जी पी एस वगैरह कैसे कनेक्ट करें, ये सारी जो जानकारी है वो आपको इस वीडियो में देने वाले हैं स्टेप बाय स्टेप। तो चलिए बिना टाइम का वीडियो शुरू करते हैं।
तो चलिए दोस्तों, हम आज आपको बताएंगे first time U C L I D को लॉगिन कैसे करें। तो देखिए हमारे पास बायोमेट्रिक डिवाइस लगी हुई है और ये हमारा जो आई जो ये जी पी एस है वो भी लगा हुआ है, आप देख सकते हो। और यहाँ पर प्रिंटर हमारे कनेक्टेड है और ये मंत्रा के आईरिस डिवाइस है, ये भी लगी हुई है। अब देखिए आपको सबसे पहले क्या करना है, अपने सिस्टम में आपको सर्विस टाइप करना है। जैसे आप सर्विस टाइप करोगे तो इस सर्विस वाले ऑप्शन को आपको क्लिक करना है और यहाँ पर जितने भी आपको आधार के ये आपको दिखेंगे इसे रीइंस्टॉल करना है। आपको रीस्टार्ट आपको इसको करना है। रीस्टार्ट क्या करना है, आधार एनरोलमेंट सर्विस साइलेंट को रीस्टार्ट करना है। उसके बाद में आधार मल्टीप्लाई डिवाइस इसको भी रीस्टार्ट करना है। इन सभी को आपको रीस्टार्ट करना है ताकि आपके दिक्कत नहीं हो किसी प्रकार की। और मैं आपको बता दूं एक बार, आप जब भी यूसीएल का काम करें उसके टाइम सुबह आप जिस उस टाइम उसको शुरू करते हैं काम को, उस टाइम भी आपको इसको रीस्टार्ट करना है। और शाम की टाइम आप जैसे ही आप अपने ऑफिस को बंद करके जाने वाले हैं घर, तो भी आपको रीस्टार्ट करना है। इससे आपका आईडी में किसी प्रकार की दिक्कत भी नहीं होगी और आपका काम सुचारू रूप से चालू रहेगा और आपका काम निरंतर स्पीड से चालू रहेगा। क्योंकि क्या होता है कि जैसे अगर आप ये नहीं करते हो तो फिर आपके जो आप जिस भी कस्टमर का काम करते हैं, अपडेशन करते हैं, वो अटक जाता है, वो इसी कारण से अटकता है। ठीक है, ये आपको काम ध्यान से रखना है, रीस्टार्ट करना है। रीस्टार्ट करने के बाद में आपको आपके जो भी डिवाइस है मंत्रा, उनको भी रीस्टार्ट कर लेना है, आपको उनको भी रीस्टार्ट कर लेना है। ये ध्यान रखें, ये पांच दस मिनट की गलती नहीं करें। अगर आईडी को लंबा चलाना है तो पांच दस मिनट की ये गलती आप नहीं करें। पांच दस मिनट इसमें रीस्टार्ट करें, जरूर जरूर रीस्टार्ट करें।
तो देखिए हमने यहाँ पर रिस्टार्ट कर दिया है डिवाइस को। अब यहाँ पर हम ये आधार एनरोलमेंट इस ऐप को आपको राइट क्लिक करना है और यहाँ से ओपन करना है। राइट क्लिक करके ही ओपन करना है, यह नहीं कि डायरेक्ट ओपन कर दिया, राइट क्लिक करके ओपन करना है। UCL से जुड़ी हम एक एक आपको अपडेट देंगे। अभी हमारा ये पहला वीडियो है जो आपके सामने आ रहा है। तो देखिए जैसे ही ऐप ओपन होगा आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको आपकी जो आईडी है वो लगानी है यहाँ पर। उसके बाद में आपका नाम आ जाएगा, फिर आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए जीपीएस कोर, यहाँ पर देखिए ये वाला ऑप्शन आपके सामने आएगा, इसको गो टू इस पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर क्या करना है आपको, यहाँ पर आपको ये जो है यहाँ पर छिन्नवे सौ रखना है आपको, नाइन सिक्स डबल जीरो ये वाला रखना है। सेव पे क्लिक करना है और सेव पे क्लिक करते ही आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर जीपीएस को एक बार आपको निकाल के वापस लगा देना है। आप चाहे तो जीपीएस यहाँ से भी निकाल सकते हो और यहाँ से भी प्लग निकाल सकते हो। चलिए हम यहाँ से प्लग निकाल देते हैं और वापस लगा देते हैं। तो हमने देखिए प्लग निकाल के वापस लगा दिया है और यहाँ पर देखिए स्टार्ट जीपीएस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ओके पे क्लिक करेंगे तो देखिए हमने प्लग को निकाल के लगाया है। अगर आपको ऐसा लगता है कि लोकेशन आपका जीपीएस नहीं आ रहा है, यहाँ पर देखिए यहाँ पर आपको दिखाएगा रेड कलर बत्ती आ रही है यहाँ पर अभी, तो यहाँ पर ये ध्यान रखें। यहाँ पर देखिए जीपीएस डिवाइस इनएक्टिव ये लिखा रहा है, यहाँ पर एक्टिव लिखा आएगा और उसके बाद में यहाँ पर ये कॉलम आपके भर जाएंगे, आपकी लेटीट्यूड लॉन्गिट्यूड, ये देखिए जीपीएस डिवाइस एक्टिव ये यहाँ पर लिखा हुआ आ गया है। और उसके बाद में आप देख सकते हो अब यहाँ पर आपकी लोकेशन है वो आ जाएगी। कुछ पांच दस मिनट आपको वेट करना है, पांच मिनट। तो देखिए हमारा जीपीएस लगा हुआ आपके सामने है और ये डिवाइस के साथ कनेक्टेड है। आपको पिन प्लग एक बार निकाल के वापस लगा देना है और उसके बाद में देखिए आपकी लोकेशन है वो, ये फर्स्ट टाइम होता है, फर्स्ट टाइम आपका टाइम लेगा, लेकिन जब भी आप बाद में लॉगिन करोगे तो फिर टाइम नहीं लेगा आपका, फिर आपका तुरंत ही ये हो जाएगा। तो देखिए हम वेट करते हैं, थोड़ा सी वीडियो भी आपका फिर लंबा हो जाएगा, इसलिए हम थोड़ा सी वेट करते हैं। तो देखिए दोस्तों जैसे ही जीपीएस आपका कनेक्ट होगा, यहाँ पर देखिए आपका लेट एटीट्यूड लॉन्गिट्यूड यहाँ पर दिखा दिया जाएगा और यहाँ पर नीचे भी आपको दिखा दिया जाएगा। उसके बाद में आपको क्या करना है, सेव पे क्लिक करना है। जैसे आप सेव पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपकी जो लोकेशन है वो सेव हो जाएगी। उसके बाद में आपको यहाँ पर वापस प्रोसेस पे क्लिक करना है। प्रोसेस पर आपको स्कैन वाले ऑपरेटर डिटेल्स पे क्लिक करना है। फिर आपको स्कैन ऑपरेटर डिटेल्स पर जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने इस प्रकार का अगर एरर आता है तो इसको वापस आपको क्लिक करना है। वापस आप जैसे क्लिक करोगे तो आपके सामने इस प्रकार से आपकी डिटेल्स आ जाएगी। तो यहाँ पर आपको रजिस्टर्ड आपका आ जाएगा, एनरोलमेंट एजेंसी आपकी आ जाएगी। उसके बाद में यहाँ पर आप जब फर्स्ट टाइम लॉगिन करोगे तो यहाँ पर आपका ये दो ऑप्शन आएंगे, तो आपको परमानेंट पे क्लिक करना है, परमानेंट पे क्लिक करना है। उसके बाद में आपको सेंटर का नेम है, जो आप सेंटर का नेम अपने हिसाब से आपका जो भी सेंटर का नाम है वो डाल सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर अगर आप डालना चाहिए तो C S C Aadhaar demography centre भी डाल सकते हो। और उसके बाद में आपको सेंटर एड्रेस, यहाँ पर एड्रेस में आप डाल सकते हो आपके दुकान का नाम और उसके बाद में जो भी आपका एड्रेस है, जहां भी आपकी दुकान स्थित है वो पूरा आप स्ट्रीट यहाँ पर डाल सकते हैं। उसके बाद में आपका क्या करना है, नीचे आपको पिन कोड डालना है। पिन कोड डालते ही आपका सब कुछ यहाँ पर डिटेल ऑटोमेटिक ले लेगा। आपका डिस्ट्रिक्ट भी आ जाएगा, स्टेट भी आ जाएगा, सब डिस्ट्रिक्ट भी आ जाएगा और आपकी जो भी विलेज है वो भी आ जाएगा। ठीक है, ये ऑटोमेटिक आपका यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद में आपको क्या करना है, ऑपरेटर मोबाइल नंबर आपको ब्लैंक छोड़ देना है, यहाँ पर कुछ नहीं करना है, ये होगा भी नहीं। आपका जीपीएस वगैरह यहाँ पर आ रहा है। फिर यहाँ पर व्हाइट लिस्ट बी, यहाँ पर आपको ट्रू करना है। क्या करना है, ट्रू, ट्रू वाले पे क्लिक करना है, ओके पे आपको क्लिक कर देना है। ये डिटेल डाल के आपको ओके पे क्लिक कर देना है, कोई भी गलती नहीं करना है। फिर आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी भेजा जाएगा, वो ओ टी पी आपको यहाँ पर डाल देनी है। तो चलिए हम यहाँ पर ओ टी पी डाल देते हैं। ओ टी पी हमारे पास आ चुकी है तो हम ओ टी पी डाल देते हैं। तो यहाँ पर हमने ओ टी पी डाल दी है। उसके बाद में ये आयरस आपकी लगी हुई होनी चाहिए, आयरस पे क्लिक करेंगे और आपकी जो आंख की पुतली है वो यहाँ पर स्कैन करेगा ये। तो ये आपकी स्कैन यहाँ पर हो जाएगी सक्सेसफुली, आप देखिए। उसके बाद में आपको ओके पे क्लिक करना है। ओके पे आप जैसे क्लिक करोगे तो सक्सेसफुली क्रेडेंशियल ऑनलाइन, ये आपका सक्सेसफुली लॉगिन हो चुका है। यहाँ पर ये ऑप्शन हाइड आ रहा था, अभी यहाँ पर आने लगा है। तो देखिए ऑनलाइन अपडेट पे जैसे क्लिक करोगे यहाँ पर आप जो भी कस्टमर है जिनका भी आप आधार नंबर डालोगे, यहाँ पर आधार नंबर डाल के और उसके बाद में उसका यहाँ पर अगर फिंगर नहीं आ रहा तो आयरस ले सकते हो और अगर फिंगर आ रहा तो फिंगर ले सकते हो, दोनों ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। और फिर ऑपरेटर जो भी आप ऑपरेट कर रहे हो उसका यहाँ पर फिंगर आपको लगाना है। तो इस प्रकार से आपको ये करना है। अब यहाँ पर अपडेट कैसे करें या क्या अपडेट करना है, नाम अपडेट करना है, डी ओ बी अपडेट करनी है तो उसके लिए क्या डॉक्यूमेंट चाहिए या, या मतलब इससे आगे की अगर आपको जानकारी चाहिए तो आपको कमेंट कर देना है। नेक्स्ट वीडियो हम उसके ऊपर लेकर आएंगे। अभी हमने ये बताया आपको कि फर्स्ट टाइम UCL ID को लॉगिन कैसे करें, इसके बारे में हमने जानकारी आपको दे दी है। तो आपके पास डिवाइस, यू पी एस और ये आंख आयरिस डिवाइस भी होनी चाहिए। और बाकी की जानकारी हम नेक्स्ट वीडियो में देंगे आपको कि क्या क्या आपको सावधानी रखनी है ताकि आपका यूसीएल लंबा चले और आपको कई प्रकार की कोई दिक्कत नहीं हो।
तो यहाँ पर हमने आपको सारी जानकारी दे दी है किस प्रकार से आपको लॉगिन करना है, पूरी जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको यहाँ पर बता दी है। अगर आप यहाँ पर इससे संबंधित और जानकारी चाहते हैं कि यहाँ पर हमको अपडेट किस प्रकार से करना है और क्या क्या दस्तावेज किस प्रकार से करना है, कोई फॉर्म वगैरह किस प्रकार से फिलअप करना है ताकि हमारे यूसीएल आईडी है जो लंबी चले। कहने का मतलब है हम ब्लैक लिस्ट नहीं हो, हम ऐसी कोई भी गलती नहीं करें जो ब्लैक लिस्ट नहीं हो। तो इससे संबंधित यूसीएल से संबंधित अगर आप और वीडियो चाहते हैं या इसका जो आईडी है वो कैसे लें, इससे संबंधित अगर आप जानकारी चाहते हैं तो आपको कमेंट कर देना। जितने ज़्यादा कमेंट आएंगे उस प्रकार से हम न्यू वीडियो लेकर आएंगे जिसमें हम आपको कंप्लीट डिटेल्स देने वाले हैं यूसीएल आईडी कैसे लें और यहाँ पर इससे संबंधित क्या क्या बातों का ध्यान रखें ताकि हमारा यूसीएल है जो लंबा चल सके। ठीक है, तो यहाँ पर वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ठोकें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन ऑन करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी लोगों तक ये जानकारी पहुँचे। तो मिलते हैं एक और प्रेस वीडियो में साथ में। जय हिंद, जय भारत।